नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing में आपका स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। सो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे INDIAN OIL CORPORATION के बारे में, क्या आपको इस शेयर में निवेश करना चाहिए नहीं, हम आपके लिए गाइस बिल्कुल क्लियर कर देंगे। सो गाइस, वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। सो गाइस, पहले कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात की जाए तो कंपनी के फंडामेंटल्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है गाइस। कंपनी का स्टॉक ना ही ज़्यादा ओवरबॉट जोन में है और ना ही एएसएम की किसी रेड फ्लैग लिस्ट में गाइस। और कंपनी की annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement सारी की सारी पॉजिटिव है गाइस। और कंपनी के आरओई भी अच्छी गाइस, डेप्ट टू इक्विटी भी अच्छी गाइस और अर्निंग पर शेयर भी ठीक ठाक है गाइस। सो गाइस, आपको पता है अभी शेयर का STOCK SPLIT हुआ है guys, one into two ratio के उसमें STOCK SPLIT हुआ है गाइस। और उसके बाद से आपको इस शेयर में एक रेंज बाउंड मोमेंटम देखने को मिलेगा गाइस और इसमें आपको थोड़ा सेलिंग मोमेंटम भी देखने को मिलेगा गाइस, क्योंकि गाइस जैसे ही कंपनी का STOCK SPLIT होता है तो आपको इसमें ऐसा एक रेंज बाउंड मोमेंटम देखने को मिलता है गाइस, क्योंकि मार्केट में जो शेयर की क्वांटिटी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो मार्केट को टाइम लगता है उस शेयर को अब्जॉर्ब करने में। गाइस अभी आपको पता है क्रूड ऑयल के प्राइसों में भी डिपा है इंटरनेशनल मार्केट में, जिससे हमें IOCL में आने वाले टाइम में एक रैली देखने को मिल सकती है गाइस। लेकिन मैं आपको ये कह दूं गाइस, जो ये STOCK SPLIT हुआ है तो इससे जो शेयर है उनमें हमेशा ही हमें थोड़े टाइम के लिए, एक दो महीने के लिए ऐसा ही पेन देखने को मिलता है गाइस। सो गाइस, मुझे लगता है एक दो महीने आपको इसमें ऐसा ही रेंज बाउंड मोमेंटम देखने को मिलेगा और ऐसा ही एक रेंज में फंसता हुआ दिखेगा शेयर, और इसमें आपको ज़्यादा मुझे नहीं लगता अभी रैली देखने को मिलेगी। तो मेरी आपको यही राय रहेगी, अभी आप इसमें फ्रेश पोजीशंस बनाने की अगर सोच रहे हो तो मत बनाइए, और अगर आपने इस शेयर को खरीदे रखा है long term point of view से पहले तो आप इस शेयर को होल्ड करके रखिए, क्योंकि ये 85-90 के टारगेट आने वाले टाइम में बड़े आराम से अचीव कर सकता है guys. So guys, company fundamentally बहुत स्ट्रॉन्ग है, लेकिन आपको इस शेयर में टेम्परेरी पेन अब देखना पड़ेगा कुछ टाइम के लिए। सो गाइस, हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए। थैंक यू गाइस हमारी वीडियो देखने के लिए गाइस।